कहते हैं ना, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगा, बोहरी करेगा कब। अभी Chandrayaan 3 जैसे ही ये अच्छे तरीके से लैंड कर गया है, उसके बाद कई तरह के सवाल होने लगे हैं। पड़ोस की जनता अपनी सरकार से भी सवाल कर रही है, तो वहीं दुनिया क्या कह रही है Chandrayaan 3 के बारे में, खास तौर पर वे वो लोग जिन्होंने कभी मजाक बनाया था। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ वैगनार चीफ प्रिगोजिन क्या मारा गया और कैसे ये सारा कुछ हो गया है, क्योंकि कहा जा रहा है कि रूस की तरफ से बयान भी दिया जा चुका है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक के बाद एक ना बड़ी हलचल मचाने वाली खबर आ रही है, जहां भारत की तरफ से Chandrayaan 3 एकदम सही सलामत उतर गया है और उतरते ही एक फोटो इसरो ने रिलीज किया, जिसे आप देख सकते हैं, जो लैंडिंग साइट का है और यहाँ पर Chandrayaan 3 के पैर भी दिख रहे हैं आपको। तो जमीन तो लग रही है कि पथरीली है, लेकिन जो भी है यहाँ पर भारत पहुँच चुका है। इसके बाद दुनिया भर से बधाइयों का तांता लगा हुआ है। पुतिन ने भी बधाइयाँ दी, हर किसी ने लगभग बधाइयाँ भारत को दे दी है। है ही ये कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में ना इस वक्त खबरें भरी पड़ी है भारत को लेकर, और सबसे पहली नज़र तो गई है न्यूयॉर्क टाइम्स पे, जिसने कहा कि भैया भारत ने झंडे गाड़ दिए, दक्षिण ध्रुव पे भारत पहुंचने वाला पहला देश बन गया है। अच्छी अच्छी बातें सुनकर अचानक से वो कार्टून याद आ गया, ये वाला कार्टून जिसमें गाय लेकर हम खड़े थे और हमारा मजाक बनाया जा रहा था। एक वो समय था और आज एक ये समय है। भारत ने सफलता को हासिल किया। और आपको बता दें, पुराने 2019 के भी कई ऐसे वीडियो वायरल हो रहे हैं जिसमें पीएम मोदी और सिवन सर को भावुक होते हुए देखा गया था। पर अब हम जीत चुके हैं और Chandrayaan 3 चंद्रमा पर उतर चुका है। ये बात दुनिया को भी बहुत अच्छे से पता चल चुकी है। भारत अब स्पेस की रेस में आ गया है। अगला समय स्पेस का होने वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब इनमें से ही एक वीडियो मैंने देखा, जिस वीडियो को सोशल मीडिया पे दिखाया गया कि कुछ वेस्टर्न anchor हैं, वो सवाल कर रहे हैं कि भारत ने इतना पैसा खर्चा किया, ये तो बिल्कुल सही नहीं है। भारत में पहले से ही गरीबी है, भारत को ये पैसे वहाँ लगाने चाहिए। पहली बात तो ये, जितना पैसा लूना 25 में लगाया गया, भारत ने उतना पैसा भी नहीं लगाया और कम खर्चे पर भारत उस जगह पे पहुंच गया जहां पहुंचने के लिए चाइना, अमेरिका, रूस सारे आपस में होड़ लगाकर बैठे हुए थे। दूसरी सबसे बड़ी बात है, जो ये होड़ लगी है, ये होड़ इसलिए नहीं लगी है कि ये लोग ज़्यादा अमीर हैं। होड़ इसलिए लगी हुई है क्योंकि आगे अगला ताकत और ताकत का प्रदर्शन ये अंतरिक्ष में ही होगा। कहने का अर्थ है अगला टारगेट स्पेस होगा। यही वजह है कि घर के आलू, प्याज, टमाटर इसके भाव की बजाय अपनी ताकत को बढ़ाने में भारत ने ध्यान दिया। अब भारत वहां पहुंच चुका है, मतलब भारत भी है स्पेस में। आने वाले समय में स्पेस से बहुत सारी चीज़ें होती हुई दिखेंगी और जितना जो आगे रहेगा वही अपना वर्चस्व साबित कर सकेगा। खैर, भारत ने यहाँ पहुंचकर झंडे तो गाड़ ही दिए हैं। Chandrayaan 3 से तस्वीरें भी आनी शुरू हो गई हैं। इस मामले में और भी सारी चीज़ें आएंगी जो हम लोग ज़रूर शेयर करेंगे आपसे। पर हाँ, पाकिस्तान का भी रिएक्शन सामने आ गया है। पाकिस्तान ने भी बधाइयाँ दी है, लेकिन पाकिस्तानी जनता अपनी सरकार से पूछ रही है और कह रही है कि क्या हम भी कभी स्पेस प्रोग्राम में आगे बढ़ पाएंगे? जिस तरीके से हमारे हालात हैं उसे देखकर तो लग नहीं रहा है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ है तो वहीं दूसरी तरफ सुबह सुबह तो ये खबर सुनकर लगा ये क्या हो गया। एक बार यकीन नहीं हुआ कि क्या ऐसा हुआ है, पर हाँ अब तो यकीन हो रहा है क्योंकि रूस के खिलाफ असफल विद्रोह का नेतृत्व करने वाले वैगनार प्रमुख येवगिनी प्रिगोजिन ये एक विमान हादसे में मारे गए हैं। इस विमान में 3 क्रू मेंबर समेत 10 लोग सवार थे। रूस के इमरजेंसी मंत्री ने इस हादसे की पुष्टि भी कर दी है और फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी अधिकारियों ने बोला है कि प्रिगोजिन नाम का एक शख्स इसमें सवार था। कहा जा रहा है कि विमान ने मॉस्को से सेंट पीटर्सबर्ग के लिए उड़ान भरी। हालांकि उन्होंने आगे ये नहीं बताया कि ये जो प्रिगोजिन है क्या ये वही प्रिगोजिन है जो वैगनार आर्मी के चीफ है। रूस Ukraine युद्ध में वैगनार आर्मी रूस की ओर से लड़ रही थी, लेकिन जून में वैगनार प्रमुख ने रूस के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। प्रिगोजिन कुछ दिनों पहले ही दुनिया के सामने आए थे। तब उन्होंने टेलीग्राम पर एक वीडियो जारी किया था और उस समय ये कहा जा रहा था कि इस वीडियो को अफ्रीका में बनाया गया था। वो सेना की एक वर्दी में रेगिस्तान में दिख रहे थे। वहीं उनके हाथ में एक राइफल थी। पास में ही एक पिकअप ट्रक दिखाई दे रहा था। जुलाई में प्रिगोजिन ने कहा था कि वो अपनी मौजूदगी अफ्रीका में बढ़ाने जा रहे हैं। हालांकि जून में उन्होंने रूस के खिलाफ विद्रोह चलाया था और एक ऐसा विद्रोह जो 24 घंटे के अंदर ही खत्म हो गया था। बीबीसी की रिपोर्ट माने तो कहा जा रहा है कि वैगनार से जुड़े टेलीग्राम चैनल ग्रे जोन ने बताया था कि एम्ब्रेयर विमान को मॉस्को के उत्तर में टावर क्षेत्र में हवाई सुरक्षा बलों की ओर से मार गिराया गया। ग्रे जोन ने कहा कि जो वहां के आसपास के लोग थे उन्होंने दो धमाकों की आवाज़ सुनी, उन्होंने हवाओं में दो धुएं के निशान देखे और उसके बाद पता चला कि विमान के जमीन पर गिरते ही आग लग गई और इसमें 400 मिले हैं। 23-24 जून को प्रिगोजिन ने रूस के खिलाफ विद्रोह शुरू किया था। इस दौरान उन्होंने वैगनर आर्मी के जरिए रूस के दक्षिणी शहर रोस्तोव ऑन डॉन पर कब्जा कर लिया था। इसके अलावा उन्होंने ऐलान किया था कि वो पच्चीस हजार सैनिकों के साथ मॉस्को आ रहे हैं। रूसी सैन्य कमांडरों के साथ मतभेद होने के कारण ये विद्रोह हुआ था। हालांकि ये विद्रोह 24 घंटे से भी कम समय में खत्म कर दिया था और इस विद्रोह को खत्म करने में बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। वैसे आपको बता दें, कहा तो ये जाता है कि पुतिन की ताकत पर भी सवाल उठने लगे थे। रूस में कई हफ्तों से अटकलें लगाई जा रही थी कि आखिर येवगेनी प्रिगोजिन का क्या होगा। ठीक दो महीने पहले प्रिगोजिन ने अपनी वैगनर आर्मी के साथ विद्रोह शुरू किया था। तभी से ये माना जाने लगा था कि प्रिगोजिन ने अपने मौत के फरमान पर खुद ही साइन कर दिया है, लेकिन कोई ये नहीं जानता था कि प्रिगोजिन की मौत कब और कैसे होगी। उसके बेलारूस से वापसी और मॉस्को से लेकर सेंट पीटर्सबर्ग तक एक्टिव होना पुतिन को कहा जा रहा है परेशान कर रखा था। लोगों को लगने लगा था कि पुतिन की ताकत पहले से ज्यादा कमजोर हो गई है। हालांकि ये सारी बातें कही जा रही है, पर जो रूस का विमान एजेंसी है उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने पुष्टि की। उन्होंने कहा है कि हाँ भाई, एक विमान इस तरीके से दुर्घटनाग्रस्त हुआ है और इसमें प्रिगोजिन नाम का एक आदमी था जो मॉस्को से सेंट पीटर्सबर्ग जा रहा था। अब वैगनार की जो टेलीग्राम चैनल है उसका कहना है कि रूसी सेना ने इसे मार गिराया है। अब आपराधिक जांच दुर्घटना के कारण की शुरू कर दी गई है, जो रिजल्ट आएगा वो दिख जाएगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।